तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो swallowed star next in novel के episode नंबर 83 में आपका स्वागत है। तो कोशिश करूँगा कि आज पांच मिनिमम वीडियोस डाल दूँ ताकि मैं आगे आने वाले चैप्टर्स के साथ कैचअप कर सकूँ। तो चलिए शुरू करते हैं और आप लोग रेडी रहना क्योंकि एपिसोड्स हो सकते हैं थोड़े ज़्यादा भी आ सकते हैं। इसी के साथ हमें दिखाया जाता है लूफेंग को, जो कि वहाँ पे सारी चीज़ें स्कैन कर रहा होता है। यहाँ पे लूफेंग कई सारी बकवास करने लगता है जो कि डॉग के बारे में है, तो उसको मैं स्किप करता हूँ। अब यहाँ पे लूफेंग को पता चलता है कि उस हंड्रेड मिस्ट लेक के बाहर में थ्री नेटिव क्रिएचर्स मौजूद हैं जो कि बहुत ज़्यादा दूर है और उन तीन नेटिव क्रिएचर्स में से दो बहुत ही ऑर्डिनरी है और दोनों सिमिलर से, जिसको कि लूफेंग ने पहले भी फाइट कर रखा है, जो कि उसके और यहाँ पे एक और होता है जो कि थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होता है उन दोनों क्रिएचर से, जो कि लूफेंग के लिवॉन टेक्निक को थोड़ा सा रेसिस्ट कर सकता है और यहाँ पे वो तीनों को इंजर्ड कर सकता था और यहाँ पे वो आराम से उनसे फाइट कर सकता है। अब यहाँ पे लूफेंग को चाहिए थी और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्रिएचर ताकि वो अपने will power को शार्पन कर सके। देखो यहाँ पे लूफेंग इन सबको मारने के लिए अपने will power की मदद लगी और लूफेंग जितना ज़्यादा will power का यूज़ करेगा, जितना ज़्यादा इन सब स्ट्रॉन्गर will power वाले बंदों या फिर क्रिएचर्स पे अटैक करेगा, उसकी जो will power होगी वो उतनी शार्प होती जाएगी। और लूफेंग कहता है कि मैं यहाँ पे तीनों को मारने वाला हूँ ताकि मैं उनसे अपने आप को और भी पावरफुल बना सकूँ और यहाँ के टेरिटरी को अपने कब्जे में ले सकूं। अब लूफेंग अपने बॉडी को टू अवतार्स में स्प्लिट कर देता है ताकि वो वहाँ पे जाके उन क्रिएचर से फाइट कर सके। और यहाँ पे हमें बताया जाता है कि यहाँ पे वन नेटिव क्रिएचर जो कि यानफेंग इन Morosa मोई किंग यान को लेकर आया होता है ताकि वो शादी की बात कर सके। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि अभी के मर्तबा मोयू किंग यान को बॉन्ड पार्टनर जो कि जियांग क्लैन की डाउ पार्टनर होती है उससे मिलवाने के लिए लाया होता है। और वहाँ पे उस क्लैन के बहुत बड़े एल्डर्स भी आए हुए होते हैं और उन्होंने ग्रैंड बैंक्वेट को भी अरेंज किया होता है। साथ में वहाँ पे टू केओस मास्टर्स भी जैंग क्लैन के मौजूद होते हैं। वो सभी Morosa के साथ बैठे हुए होते हैं। वहाँ पे तीन केओस लेवल बीइंग्स कहा जा सकता है तो तीन है, लेकिन असल में केओस लेवल नहीं Morosa हो तो गॉड किंग लेवल का बंदा है। और वहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि वो सभी बात कर रहे होते हैं और वहाँ पे Morosa भी हंसते हुए कहता है कि ये मेरे मास्टर का डिस्पल हुआ तो असल में ये मेरा भी डिस्पल हुआ ना। और वहाँ पे वो उसकी तारीफ़ें झाड़ने लगता है। और यहाँ पे वो सभी जितने भी मोयू किंगयान हो गई और जैंग यूनियू हो गई जो कि मोरोस मोयू किंगयान की वाइफ होने वाली है, वो दोनों बस बैठकर उसको ताक रहे होते हैं, मतलब वो सब बातें सुन रहे होते हैं। और हमें दिखाया जाता है कि उन सब का पहला दफ़ा होता है जैंग क्लैन में आने का। और यहाँ पे उन सबको डर लग रहा था कि उन्होंने कहीं इसके लिए डिसअप्रूव ना कर दे, वो राजी ना हो, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि यहाँ तो वो सब इसके welcome करने की तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे हमें बताया जाता है कि जेंग क्लैन रॉयल फैमिली का काउंटलेस डिसेंडेंट में से एक आता है और वो लड़की सिर्फ एक इटर्नल ट्रू गॉड होती है, ten thousand of eternal true god में से एक, जो कि उतनी प्रोमिनेंट नहीं होती है। उन्हें लगा होता है कि वो इस शादी के लिए रेडी नहीं होंगे क्योंकि उनका जो लीडर होता है सबसे रैंक नंबर वन पे वो गॉड किंग लेवल का बंदा होगा, इसलिए उन्हें इन सब की अपेक्षा नहीं थी।
लेकिन यहाँ पे वो उसकी जश्न कर रहे होते हैं, मतलब उन सबको ही खुशी होती है कि यहाँ पे लू फेंग का इकलौता डिस्पर्स आ गया है हमारी बेटी के साथ ब्याह करने के लिए। और वो ये भी जानते थे कि लू फेंग कितना बड़ा आगे चल के डोमिनेंट फिगर बनने वाला है, इसलिए वो पहले से ही उनसे रिलेशन बना लेना चाहिए था। अब देखो यहाँ पे जो शादी में होती है वही सारी चीज़ें हो रही हैं, जो होता है सारी चीज़ें उन सबको मैं स्किप करता हूँ क्योंकि यहाँ पे बोर हो जाओगे, अपनी शादी में जाके खुद प्रैक्टिकल करके देख लेना और क्या। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे उसकी जो अब यहाँ पे मोई किंगयान की जो होती है लेवल अप वो बहुत ज़्यादा हो चुकी होती है, इसको भी स्किप करता हूँ और डायरेक्टली मेन पॉइंट पे चलते हैं। और अब फिर यहाँ पे सारी चीज़ें चल ही रही होती हैं कि हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जो कि अभी भी अपने मेंटल को मेंटल स्ट्रेंथ को कल्टीवेट करने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन उसके मन में उसके मेंटल स्ट्रेंथ में बार बार उसको पॉल्यूट किया जा रहा होता है। और सडनली दिखाया जाता है कि वहाँ पे लू फेंग के कॉन्शियसनेस पे अटैक हो जाता है और वो कहता है कि जल्दी से ये मेरा टेरिटरी है, यहाँ से निकल जाओ। अब लू फेंग इसे देखकर कहता है कि मैंने यहाँ के नेटिव क्रिएचर्स को डजन टाइम्स मतलब बहुतों बार मार दिया है और इस प्लेस को अपना बनाया है, आखिरकार तुम कौन होते हो जो कि यहाँ पे आकर इस जगह को अपनी टेरिटरी बनाने वाले हो। तो देखो यहीं से तो मज़ा आने की शुरुआत होने वाली है और ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि यहाँ पे फाइट जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था हमें दिखाया जाता है। वहाँ पे एक येलो रॉब बंदा खड़ा होता है और वो कहता है कि तुम तुम क्या ही कर लो, और दिखाया जाता है कि वो बंदा कोई मामूली बंदा नहीं बल्कि गॉड किंग लेवल के सेकंड स्टेज की विल पावर को रखने वाला बंदा होता है। और लू फेंग की तरफ देख कर कहता है कि एक तुच्छ सा मेयर ट्रांसेंडेंट के उस विलम का बंदा मेरी टेरिटरी में आकर मुझसे फाइट करना चाहता है और यहाँ पे तुम यहाँ से अगर मरना नहीं चाहते तो दफा हो जाओ। ये देखकर लू फेंग भी गुस्सा हो जाता है और यहाँ पे वो कहता है कि चलो मैं भी देखता हूँ कि आखिरकार तुम एक जो फर्स्ट लेवल गॉड किंग के बंदे हो, आखिरकार तुम्हारी इतनी औकात क्या है जो मेरे सामने तुम इतने रूडली बात कर सको। और दिखाया जाता है कि असल में वो यहाँ पे कोई नॉर्मल बंदा नहीं होता है। वो येलो फिगर के बारे में बताया जाता है कि वो लू फेंग को देखकर सरप्राइज हो जाता है और असल में पता चलता है कि वो कोई और नहीं फूड किंगडम का बंदा होता है। मतलब वो वही फूड किंगडम होता है जिसको कि जो सानकी का दुश्मनी होता है, जिसके जिसके ऊपर जो सानकी ने अटैक करवा कर दिया होता है, उनके फैमिली को मार दिया होता है। उसी किंगडम का एक बंदा आज लू फेंग के सामने खड़ा है, वो भी गॉड किंग लेवल का बंदा। तो चलो देखते हैं कि क्या होने वाला है। हमें दिखाया जाता है कि ये पहला मर्तबा था कि वो किसी god of god king of food kingdom के बंदे से इनकाउंटर कर रहा हो और वो भी ट्रेजर लैंड इन्फिनाइट स्पेस में। अब देखो पिछला एपिसोड जो होगा वो आपको थोड़ी सी रिपीटेड टाइप लग रही होगी, कुछ बातें मैंने फिर से रिपीट कर दी होंगी, लेकिन वो ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने चैप्टर्स को आगे से एक्सप्लेन कर दिया था। मेरे को बाद में रियलाइज़ हुआ कि मैं आगे के चैप्टर्स को एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, थोड़ा सा बोरिंग भी हो गया होगा। तो इसी के साथ हमें दिखाया जाता है कि लू फेंग जैसे उस बंदे को देखता है वो उसके पहचान जाता है कि ये कोई और नहीं वांग ओल्ड एंचेस्टर है, फाइव गॉड किंग्स जो कि फूड किंगडम से बिलोंग करते हैं। और जो ये बंदा होता है उसकी स्ट्रेंथ उन पांचों गॉड किंग्स में से सेकेंड नंबर पे आती है।
जो कि थ्री किंगडम्स के अंदर से बहुत ही पावरफुल माने जाते हैं। अब देखो मैंने जैसा कि आपको बता दिया कि यहाँ पे आने के बाद आपकी जो पावर होती है वो बहुत ही ड्रास्टिकली चेंज हो जाती है। आपको यहाँ पे अपनी बॉडी स्ट्रेंथ और विल पावर पे डिप्लॉय करना पड़ता है। इसी कारण तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो लूफेंग के पास एक अपर हैंड होने का भी चांस होता है। और हमें दिखाया जाता है कि लूफेंग उसकी तरफ देखने लगता है और क्या था कि चलो आज देख लेता हूँ कि ये गॉड किंग जो कि फूड किंगडम से वो कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और फिर हम दिखाया जाता है लूफेंग को जो कि उसके तरफ फाइट करने के लिए रेडी हो जाता है और वो भी बंदा और भी गुस्से में आ जाता है क्योंकि उसके सामने सिर्फ एक ट्रांसेंडेंट केओस विलम का बंदा इतना अकड़ कर बात कर रहा होता है। लेकिन दिखाया जाता है कि वो बंदा बहुत ही जेलसी फील कर रहा होता है क्योंकि यहाँ पे उसके लिए भी यहाँ पे आना बहुत ही मुश्किल से हो पाया था। उसने बहुत ही कड़ी मेहनत की होती वो गॉड किंग बनने के बावजूद भी, इतने सालों तक संघर्ष करने के बावजूद, इतने सारे मेरिट पॉइंट्स को गिनने के बाद भी वो यहाँ पे आ पाया था। लेकिन लूफेंग जो कि केओस विलम का ट्रांसेंडेंट बंदा है जो कि अभी आ गया है तो इससे उसको जेलसी तो होने ही वाली थी और उसको बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आने लगता है और क्या आता है कि चलो मैं दिखाता हूँ कि आखिरकार मैं किस मिट्टी का बना हुआ हूँ। लूफेंग पे अटैक कर देता है और दिखाया जाता है कि अब जैसा कि मैंने बताया आपको पिछले एपिसोड में कि यहाँ पे अगर किसी की बॉडी डिस्ट्रॉय हो गई तो उसे फिर से नया कोटा लेना पड़ेगा और इसी कारण वो निकल पड़ता था कि वो लूफेंग के बॉडी को डिस्ट्रॉय कर सके। और दिखाया जाता है कि वो लूफेंग पे अटैक करता है अपने पावरफुल विल पावर से, लेकिन लू पावर लूफेंग को इससे घंटा फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि लूफेंग के पावर को हम लोग पहले ही जान चुके हैं, उसकी विल पावर कितना ज़्यादा स्ट्रांग होगा। अब यहाँ पे वन फैंग ओल्ड एंचेस्टर को कॉन्फिडेंट था क्योंकि यहाँ पे उसे लग रहा था कि वो लूफेंग को बड़ी आसानी से मार देगा। अब भले ही उसने डॉ के ब्रांचेस को कम्प्लीटली अंडरस्टैंड नहीं किया होता, लेकिन उसने ऑलरेडी दो गॉड किंग लेवल्स के सीक्रेट टेक्निक्स बना लिए होते हैं जिनकी अटैकिंग पावर भी बहुत ज़्यादा होती है। उसे लग रहा होता है कि वो लूफेंग को बड़ी ही आसानी से मार देगा। और दिखाया जाता है कि वो वहाँ पे एक अलग ही इनविजिबल फोर्स से लूफेंग पे अटैक कर देता है और यहाँ पर फ्लेम से अटैक किया जाता है। अब देखो अभी तक पूरे सीरीज में ये पहली बार जिक्र हो रहा है फ्लेम्स की, जैसे कि हमने बैटल थ्रू द हेवंस में देखा कि कैसे वहाँ पे फ्लेम्स ऑर्डिनरी होते हैं, लेकिन यहाँ पे अभी जाके एक फ्लेम्स का जिक्र हो रहा है। ऑफ कोर्स पहले भी हुआ होगा लेकिन वो उतनी खास बात नहीं थी। और दिखाया जाता है कि वहाँ पे वो लूफेंग पे फ्लेम से अटैक कर देता है जो कि लूफेंग के बॉडी और माइंड को जलाने लगती है। और यहाँ पे हमें पता चलता है कि ये कोई मामूली फ्लेम नहीं होती है, ये इन्फिनाइट ओरिजिन डार्सिन फ्लेम होती है जो कि बहुत ही पावरफुल होती है और वो किसी को भी मारने में कामयाब हो सकती है। अब दिखाया जाता है कि उसने तो लूफेंग पे अटैक कर दिया था, लूफेंग की कॉन्शियसनेस और बॉडी भी बर्न होना शुरू हो जाती है। लेकिन दिखाया क्या जाता है, लूफेंग को लिन टेक्निक, उस लिवान टेक्निक बड़ी आसानी से उसके माइंड को जलने से बचा लेती है। यहाँ तक कि ये बताया जाता है कि उस टेक्निक से लूफेंग को नुकसान नहीं बल्कि फ़ायदा होने लगती है। लूफेंग की माइंड और भी अच्छे से कंफर्टेबल महसूस करने लगती है, लेकिन फिजिकल बॉडी की थोड़ी बात अलग होती है। फिजिकल बॉडी उसकी जलने लगी होती है, लेकिन क्या करे वो भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाती। लूफेंग बहुत ही जल्दी उसको एक्सटिंग्विश कर देता है और यहाँ पे उसकी बॉडी पार्ट्स को फिर से रिग्रो कर लेता है। यहाँ पे दिखाया जाता है कि लूफेंग की स्ट्रॉन्गर बॉडी पार्ट बहुत ही जल्दी रिजनरेट हो जाती है, जिसको देखकर वो बंदा पूरी तरह से हैरान हो जाता कि आखिरकार ऐसा है कैसे सकती है, इसने अपने बॉडी को रिजनरेट कैसे कर लिया, वो मेरे फ्लेम्स को आखिरकार कैसे यहाँ पर रेसिस्ट कर सकता है। उसे विश्वास ही नहीं हो रहा होता है कि ये बंदा ऐसे कर सकता है और वो पूरी तरह से पूरी तरह से हैरान हो जाता है। जिसके बाद लू फेंग कहता है कि अब मेरी बारी है, तुमने अटैक कर लिया। जिसके बाद लू फेंग अपने हाथों को ऊपर उठाता है और अपने ब्लेड्स को सामने रखता है और ये ब्लेड्स भी बहुत ज़्यादा पावरफुल होती हैं और ये असल में god king level blade technique होती है जिसका नाम वन स्लैश टू स्विंग्स होता है। और लू फेंग उसी के साथ उस पर अटैक करता है और दिखाया जाता है कि वो अटैक सीधे जाके उसी ओल्ड वैंग ओल्ड एंचेस्टर के बॉडी पर रखती है। दिखाया जाता है कि इसके कारण उसके ऊपर अटैक तो होती है लेकिन उससे ज़्यादा डैमेज नहीं पड़ती है, लेकिन फिर भी वो उसमें सप्रेस हो जाता है। लेकिन दिखाया जाता है लू फेंग को, जिसकी इस पावर को देखकर वो बंदा हैरान होते हुए कहता है कि तुम सिर्फ एक मेयर के एस के बंदे हो, लेकिन फिर भी तुमने अपनी एक नए रास्ते को बना लिया है गॉड किंग लेवल तक पहुंचने के लिए। और वो लू फेंग से पूछता है कि अगर तुम्हारे पास ये रास्ता है ही तो तुम आखिरकार गॉड किंग में ब्रेक थ्रू क्यों नहीं कर पा रहे। अब हम लोग जानते हैं कि लू फेंग के पास इतनी पावर है, इतनी कंप्रीहेंशन कर लिया कि लू फेंग चाहे तो गॉड किंग में ब्रेक थ्रू कर सकता है, लेकिन लू फेंग हर बार की तरह अपने लेवल के बॉटल नेक पे जाकर रुकता है ताकि वो जितना ज़्यादा हो सके उतनी ज़्यादा ग्रैप्स कर सके। यहाँ पर ये क्या उस लेवल में रहकर लू फेंग के लिए बहुत ही बेनिफिट्स थी, क्योंकि यहाँ पे गॉड किंग बन गया तो यहाँ पे उसके लिए बहुत ही चीज़ें हैं जो कि रिस्ट्रिक्शन में रह के करनी पड़ेगी। और यहाँ पे लू फेंग कहता है कि मैं अभी इतना इंटरेस्ट नहीं हूँ गॉड किंग बनने में। जिसके बाद लू फेंग कहता है चलो देखते हैं कि आखिरकार तुम मेरे कितने अटैक को स्टैंड कर सकते हो। जिसके बाद दिखाया जाता है कि लू फेंग अपने बॉडी को 36 क्लोन्स में डिवाइड करता है, मतलब कि लू फेंग अपने बॉडी के 36 पार्ट्स बनाता है, जिसको देखकर वन और एंचेस्टर को रियलाइज हो जाता है कि वो कितने ज़्यादा खतरे में है। वो ये जान जाता है कि लू फेंग उसे छोड़ने वाला नहीं। जिसके बाद लू फेंग अपने उसी टेक्निक को 36 स्लैशेस से स्वयं करता है और सभी जाके उस पर अटैक करने लगता है। साथ में लू फेंग अपने मेंटल पावर्स को भी अटैक करना शुरू कर देता है। साथ में लू फेंग यहाँ पे बताया जाता है कि लू फेंग अभी 50 क्लोन्स को कैपेबल था बनाने में, लेकिन अभी फिर वो सिर्फ 36 को बनाया होता है, क्योंकि ये एक परफेक्ट ब्लेड फॉर्मेशन हो जाएगी 36 लुआन, जो कि उसके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाली है। और अब फिर दिखाया जाता है कि वो बंदा मानो डर से कांपने लगता है, क्योंकि लू फेंग की जो डिस्ट्रक्टिव पावर थी वो पहले एक सिंगल नंबर में इतनी ज़्यादा थी और लू फेंग ने 36 को बना लिया है, तो ना जाने वो कितनी ज़्यादा हो जाएगी। लू फेंग कंटिन्यूअसली वेब से वेब बना के उस पर अटैक करने लगता है। ये एक एंडलेस साइकिल से होता है और वो उस पर अटैक के अटैक करना शुरू कर देता है। और यहाँ पे वो वांग और एंचेस्टर उससे बच भी नहीं पाता, उसको ब्रेक करने की कोशिश करने लगता है। और यहाँ पे उससे कहता है कि रुको, मैं नेगोशिएट करने को तैयार हूँ, मैं यहाँ पे कंपनसेट कर दूंगा, मुझे माफ़ कर दो। अब यहाँ पे वर्ल्ड वोंग ओल्ड एंचेस्टर पूरी तरह से घबरा गया होता है, क्योंकि वो लू फेंग की पावर को पर हल्के में ले रहा था, लेकिन जैसे उस पर अटैक लगना शुरू होते हैं वो जानता है कि अगर ऐसे ही अटैक चलते रहे तो उसकी बॉडी यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाएगी और एक बार उसकी बॉडी यहाँ से डिसपेट हो जाएगी तो उसे फिर से फिर से आने में 15 मिलियन मिनट्स पॉइंट्स लगने वाले हैं, जो कि बहुत ज़्यादा हो गया, मतलब बहुत ही लंबा, बहुत लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा। और यहाँ पे लू फेंग की तरफ देखने लगता है और कहता प्लीज़ मुझे छोड़ दो, क्योंकि वो जानता था कि अगर ऐसा हुआ तो वो यहाँ से और लू फेंग से वो नेगोशिएट करने की कोशिश करने लगता है। लेकिन लू फेंग उसकी तरफ देखता है, अब कोई नॉर्मल बंदा होता है तो वो उससे नेगोशिएट कर लेता है, लेकिन यहाँ पे लू फेंग किसी और को मर्सी तो दिखा सकता है, लेकिन लू फेंग जिस बंदे से फाइट कर रहा था वो फूड किंगडम का था, जो कि उसके मास्टर का मॉर्टल एनिमी था। यहाँ पे कोई भी ट्रेजर नहीं था जो कि उसकी बराबरी कर सके, चाहे कोई भी वो कुछ भी दे वो कंपनसेट नहीं कर सकता था। और लू फेंग उस पर अटैक पे अटैक किए चालू रखता है, जिसको देखकर वो बंदा कहता है मैं याद रखूंगा लू है, मैं इसको याद रखूंगा, मैं इसको तुमसे बदला लेने के लिए जरूर आऊँगा। जिसके बाद दिखाया जाता है कि सिर्फ 10 सांसों की देर थी, वहाँ पे वांग ओल्ड एंचेस्टर की फ्लेम बॉडी पूरी तरह से एनिलेट हो जाती है और डिस्ट्रॉय हो जाती है। और वो मरने से पहले लू फेंग पे पागलों की तरफ देख रहा होता है, उसके एक्सप्रेशन ये बता रहे होते हैं कि वो लू फेंग पे कितना ज़्यादा गुस्सा होता है। लू फेंग को यहाँ पे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, तो उसे तो और खुशी हो रही थी कि उसने यहाँ पे मास्टर के लिए यहाँ पे एनिमीज को सबक सिखाया। और दिखाया जाता है कि वो अपने जो कि उसकी रियल बॉडी होती है अपनी प्लेस में वो अपने आंखों को खोलता है, जोर से चिल्लाने लगता है लू है, जिसकी आवाज़ सुनकर वहाँ पे जितने भी अगल बगल बंदे डिस्पर्स गार्ड्स होते हैं सभी हैरान हो जाते हैं, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा टेरिफाइंग एनर्जी निकाल रहे होते हैं, जिसको देखकर वो सभी घबराने लगते हैं और कहते हैं कि आखिरकार ये ओल्ड एंचेस्टर इतना फ्यूरियस क्यों है और आखिरकार वो लूहे का नाम क्यों ले रहे हैं। और सब लोग ये जान जाते हैं कि ज़रूर कुछ ना कुछ हुआ है और सब लोग ये जान जाते हैं कि लूहे की वजह से वो बहुत ज़्यादा गुस्से है, उनकी आंखों में गुस्सा साफ नज़र आ रहा होता है, उनके आंखों में फ्रस्ट्रेशन भी होता है। और हमें दिखाया जाता है कि अभी भी उनके पास 20 रिवॉर्ड्स पॉइंट बचे हुए होते हैं। जैसा कि मैंने बताया यहाँ पॉइंट्स के हिसाब से ही आप लोग रिडीम कर सकते हैं युआन ट्रेजर्स में से ही। अब इसके पास होते हैं लेकिन ये काफ़ी नहीं होते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा में होता है और कहता है कि लू है मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। और वो कहता है चाहे तुम गॉड किंग क्यों ना बन जाओ, मुझे विश्वास नहीं हुआ अगर तुम्हारी कोई वीकनेस नहीं हुई मैं तुम्हें ज़रूर मारूंगा, तुम कहीं भी क्यों ना रहो मैं तुम्हें ज़रूर मारूंगा, तुमने जो किया है उसकी तुम्हें कीमत अदा जरूर करनी होगी। और वो यहाँ पे लू फेंग के फैमिली डिस्क पर हर एक चीज़ को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करने लगता है। वो यहाँ पे अपने उन सारी इन्फॉर्मेशन को परचेज करता है लू फेंग के बारे में टू रियल प्लेस से, ताकि वो लू फेंग के बारे में जान सके। और हमें सीन चेंज कर चू कैपिटल के लू फेंग का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फेंग स्टार टावर में मेडिटेट कर रहा होता है। जैसा मैंने बताया कि यहाँ पे अपने ओरिजिनल बॉडी को नहीं भेजा जा सकता, तो लू फेंग के लिए सबसे सेफ जगह अभी यहाँ पे स्टार टावर में होती है। लू फेंग यहाँ पे मेडिटेट कर रहा है। और यहाँ पे आपको पिछले एपिसोड में कंफ्यूजन हो सकता है कि यहाँ पे लू फेंग आखिरकार पहले इन्फिनाइट स्पेस में था। फिर उसके बाद यहाँ पे अंदर गया होता है उस ट्रेजर हंट में। तो देखो यहाँ पे दो जगह होती है, वहाँ पे एंट्री करने से पहले इन्फिनाइट स्पेस होता है। मान लो एक इन्फिनाइट स्पेस एंट्री जैसा हो गया, उसी के अंदर वहाँ पे लूफेंग को अंदर ट्रेजर वर्ल्ड मिलता है जहाँ पे लूफेंग अभी मौजूद है और वहीं पे लूफेंग अपनी कंप्रीहेंशन और ट्रेजर्स को ढूंढने में लगा हुआ होता है। तो आप लोग ज़्यादा कंफ्यूज मत होना। तो इसी के साथ हमारा ये एपिसोड भी खत्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, और नेक्स्ट वीडियो भी आज ही आने वाली है और ये एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और इसका नेक्स्ट एपिसोड और भी इंटरेस्टिंग होने वाला है। और चिंता मत करो, दो दिन में मैं इस सारे एपिसोड को ख़त्म कर देने वाला हूँ। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।